नमस्कार दोस्तों, welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। इंडिया अब एक फ्री कंट्री नहीं रहा, इंडिया अब है एक Party Free country और ये कहा है यूएसए की Freedom House Report ने। नाउ यहाँ पे आप देखोगे इस पे आर्टिकल भी है, डेमोक्रेसी वॉचडॉग डाउनग्रेड। डाउनग्रेड किया है, पिछले साल इंडिया था एक फ्री कंट्री, अब ये गिर के हो चुका है to a partly free country. Now ये जो रिपोर्ट है ये तैयार करी है फ्रीडम हाउस ने। ये यूएसए का सबसे पुराना संगठन है जो कंप्लीटली डिवोटेड है to democracy around the world. ये कहते हैं कि हमने ये, अ, इस बात की जिम्मेदारी ली है कि दुनिया भर में जो भी कंट्रीज हैं वहाँ पे फ्रीडम होनी चाहिए, डेमोक्रेसी होनी चाहिए and people should have the right to protest. और 1948 में जब यूएन ने अडॉप्ट किया था universal declaration of human rights को, तो वहां पर भी फ्रीडम हाउस का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल था। इनके उस वक्त जो ऑनरेरी को चेयर थे, इनकी प्रेसिडेंसी के अंडर ही ये ह्यूमन डिक्लेरेशन दुनिया के सामने आए थे। तो इसलिए फ्रीडम हाउस ओपनली ये कहता है कि इन द पास्ट भी हमने आवाज़ उठाई है फ्रीडम के लिए, फ्यूचर में भी उठाएंगे। तो अब ये क्या करते हैं कि हर साल एक लिस्ट निकालते हैं, इसमें ये कैटेगराइज करते हैं कि एक देश कितना फ्री है, कितनी वहाँ पे आज़ादी है, वहाँ पे इलेक्शन क्या फेयर होते हैं, क्या लोगों को वहाँ पे अभी कंप्लीट फ्रीडम है या नहीं। तो इस लिस्ट का जो 2021 एडिशन है वहाँ पे इन्होंने इंडिया को डाउनग्रेड कर दिया है from a free country to a partly free country. और आगे बढ़ने से पहले आपसे यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछूंगा कि इंडिया की रैंक क्या है ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 2020 में। आपको बताना है इसके बारे में। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, कमेंट सेक्शन में करो आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा हमेशा की तरह वीडियो के एंड में। सो, इस वक्त यहाँ पे हम है फ्रीडम हाउस की यहाँ पर वेबसाइट पे और देख पाओगे यहाँ पे कंट्रीज की लिस्ट है। अब इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि ये जो यहाँ पे आपको नंबर दिख रहे हैं 12, 39, ये रैंकिंग नहीं है, ये इनका स्कोर है। तो जैसे बांग्लादेश को भी ये कहते हैं ये एक फ्री कंट्री नहीं है, बांग्लादेश भी है एक partly free country. Similarly Bhutan भी एक फ्री कंट्री नहीं है इनके हिसाब से। एक्चुअली पूरा जो साउथ एशिया आप अगर देखोगे, इंडिया, पाकिस्तान, अ, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, कोई भी देश कंप्लीटली फ्री नहीं है इनके हिसाब से। हाँ, ब्राजील इनके हिसाब से एक फ्री देश है, डेनमार्क एक फ्री देश है। यहाँ पे आप देखोगे ये डेनमार्क का स्कोर है 100 में से, डेमोक्रेसी और फ्रीडम के हिसाब से 100 में से 97 स्कोर है डेनमार्क का। चेक रिपब्लिक इसका 94 है। चाइना का क्या स्कोर है? चाइना का यहाँ पे स्कोर है 9, जी हाँ, गिनती के 9, 100 में से 9 नंबर। और चाइना को ऑल टुगेदर इन्होंने कैटेगरी में डाला है not free के, कि पार्टली फ्री तो छोड़िए, यहाँ पर बिल्कुल भी फ्रीडम नहीं है। और यहाँ पे आप देख पाओगे ये इंडिया का स्कोर है 100 में से 67 पार्टली फ्री कंट्री। ईरान इनके हिसाब से not free है। जापान ऑब्वियसली एक फ्री कंट्री है, 96 स्कोर है जापान का। और पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान का स्कोर बहुत खराब है और पाकिस्तान बहुत ही लंबे समय से यहाँ पर एक पार्टली फ्री कंट्री रहा है। रशिया को ऑल टुगेदर ये पार्टली फ्री भी नहीं कहते, ये लोग रशिया का टोटल स्कोर देते हैं 100 में से 20 और ये कहते हैं कि Russia is all together not free.
Now India, China, Pakistan को किस तरीके से इस रिपोर्ट में इवेल्युएट किया गया है ये आपको पहले समझना होगा। यहाँ पे ये लोग पहले ये कहते हैं कि इंडिया में सबसे अच्छी बात यह है कि पॉलिटिकल राइट्स बहुत अच्छे हैं। देखो, पॉलिटिकल राइट्स ये होते हैं कि संविधान में रूल्स के हिसाब से क्या आपको प्रॉपर राइट्स मिलते हैं अपनी आवाज़ सरकार तक पहुंचाने के, या फिर टू मेक श्योर कि आपकी आवाज़ सुनी जा रही है, तो उसके राइट्स बिल्कुल यहाँ पे अवेलेबल हैं। इसको आप अगर कंपेयर करोगे पाकिस्तान से, क्योंकि इंडिया का जो टोटल स्कोर है पॉलिटिकल राइट्स के मामले में यह है 40 में से 34, पाकिस्तान का स्कोर है 15। जी हाँ, पाकिस्तान में एक्चुअली प्रॉपर पॉलिटिकल राइट्स ही नहीं है, ये कह रही है ये रिपोर्ट। सिविल लिबर्टीज जो नीचे यहाँ पे लिखा हुआ ये क्या है? सिविल लिबर्टीज मतलब कि क्या सिटीजन्स को अपनी आवाज़ उठाने का हक है यहाँ पे, क्या वो अपनी आवाज़ उठा पाते हैं? यहाँ पे हम रूल्स की बात नहीं कर रहे, मगर यहाँ पे बात की जा रही है कि क्या ओवरऑल जो माइनॉरिटी है, जो छोटी कम्युनिटीज़ हैं, क्या वो अपनी बात सामने रख पाते हैं या नहीं। तो इंडिया और पाकिस्तान को आप अगर कंपेयर करोगे चाइना से, तो यहाँ पे चाइना को माइनस मार्क्स मिले हैं पॉलिटिकल राइट्स में, 40 में से माइनस दो नंबर। अब यहाँ पे आप कहोगे माइनस दो क्यों? देखो, पॉलिटिकल राइट्स में ये रिपोर्ट कहती है कि हम काफ़ी वेटेज देते हैं कि किस तरीके से एक कंट्री में लीडर चुना जाता है। इंडिया में ये लोग यहाँ पर कह रहे हैं कि क्या भारत में जो अथॉरिटी है, जो सरकार है, क्या ये फेयर तरीके से चुनी जाती है, क्या यहाँ पे इलेक्शन बिल्कुल फेयर है? इसमें ये कहते हैं चार में से चार नंबर हंड्रेड परसेंट। इंडिया का जो इलेक्टोरल प्रोसेस है ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है और यहाँ पर फेयर इलेक्शन होते हैं। पाकिस्तान को आप अगर देखोगे तो यहाँ पे पाकिस्तान को मिलते हैं चार में से एक नंबर। बहुत ही लंबे समय से दुनिया भर में ये एक थ्योरी है कि पाकिस्तान में एक्चुअली इलेक्शंस होते नहीं हैं, आर्मी सब कुछ ऑर्गेनाइज करती है और फिर ऑटोमेटिकली वो एक सरकार प्लेस कर देते हैं जिसको कंट्रोल बेसिकली करती है पाकिस्तान की आर्मी। और इन्होंने भी अपनी रिपोर्ट में यहाँ पे यही लिखा है कि इमरान खान जिस तरीके से पीएम बने हैं पाकिस्तान के, वहाँ पे साफ लगता है कि कंट्री की मिलिट्री का काफ़ी बड़ा यहाँ पे रोल था। जो वहाँ पे नवाज शरीफ की पार्टी है पीएमएलएन, इन लोगों को हैम्पर किया गया, जुडिशरी आर्मी दोनों ने मिलकर इस पार्टी को दबा दिया और कोशिश ये करी गई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पुश के जरिए इलेक्शन जीत जाए इन पाकिस्तान। फिर आप अगर देखो तो चाइना को यहाँ पे उन्होंने दिए हैं जीरो मार्क्स, क्योंकि यहाँ पे चाइना में इशू ये है सिंगल पार्टी सिस्टम है और वहाँ पे पार्टी के लोग ही वोट करते हैं, लोगों के हाथ में कोई भी पावर नहीं है, वो अपने आप अपना लीडर चूज नहीं कर सकते। इसलिए आपने देखा होगा कि डोनाल्ड ट्रंप के अंडर यूएसए ने शी जिनपिंग को चाइना का प्रेसिडेंट कहना बंद कर दिया था। वो वहां पे उनको बुलाते थे सेक्रेटरी जनरल के। ये बेसिकली चाइना की जो अकेली पॉलिटिकल पार्टी है चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी, बस उसके सेक्रेटरी जनरल हैं। तो ये तो हमने बात कर ली है इलेक्शन प्रोसेस की। इंडिया में लाख कमियां होंगी, मगर एटलीस्ट यहाँ पे लोग ओपनली फेयर तरीके से सरकार चुन सकते हैं और सरकार चेंज भी कर सकते हैं। ना इंडिया का स्कोर यहाँ पे कटा कहाँ पे है सिविल लिबर्टीज के इशू को लेकर। सिविल लिबर्टीज के इशू में यहाँ पर ये कहते हैं कि क्या भारत में फ्री और Independent Media है, क्या जो हमारे न्यूज़ चैनल्स हैं ये बिल्कुल फ्री हैं? इसमें कहते हैं कि नहीं। ये कह रहे हैं कि जो हिंदू नेशनलिस्ट कैंपेन है ये इंडिया में तेज़ी से बढ़ रहा है, जो माइनॉरिटीज़ हैं इनको टारगेट किया जाता है काफ़ी बार। और पूरी रिपोर्ट में आप अगर देखोगे तो काफ़ी कॉन्ट्रोवर्शियल बातें की गई हैं। ओवरऑल इन्होंने यहाँ पर यह बताया है कि इंडिविजुअल्स इंडिया में कंप्लीट फ्रीडम के साथ अपने जो थॉट्स हैं, अपने जो विचार हैं, ये एक्सप्रेस कर नहीं पाते।
मीडिया काफ़ी हद तक बायस्ड हो चुका है और इवन जो एकेडमिक फ्रीडम है एजुकेशन सिस्टम में, ये भी काफ़ी हद तक कम हो चुकी है। ये बार बार यहाँ पे बात करते हैं आरएसएस की कि आरएसएस का इन्फ्लुएंस बढ़ चुका है। ये अगेन ये रिपोर्ट पे इन्होंने ये सब क्लेम किया है। फिर आगे ये लोग ये भी ऐड करते हैं कि इंडिया में जो जुडिशरी है ये भी इनके हिसाब से, इस रिपोर्ट के हिसाब से कंप्लीटली इंडिपेंडेंट नहीं है। इन्होंने इंडिया की जो जुडिशरी की इंडिपेंडेंस है इसको भी स्कोर दिया है चार में से दो। तो इस सब की वजह से प्राइमरली आप कह सकते हैं जुडिशरी में इंडिपेंडेंस की वजह से, मीडिया में इंडिपेंडेंस कम होने की वजह से इंडिया को ओवरऑल एक फ्री कंट्री से इन्होंने बना दिया है एक Party Free कंट्री। ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि इंडिया की रैंक क्या है ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 2020 में। और बाय द वे ये इंडेक्स प्रिपेयर करता है कनाडा का फ्रेजर इंस्टीट्यूट। ये यहाँ पे है रैंक और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन बी 105। यहाँ पे भी आप अगर देखो तो इकोनॉमिक फ्रीडम में भी इंडिया ने गिरावट देखी है पिछले एक साल में। इंडिया एक्चुअली 26 स्पॉट्स गिर के यहाँ पे आ गया था 105 पर। तो ये है एंड इस वीडियो का। Thanks for listening and as always God bless you all.